Now let's look at के ये हम इसकी जो डिफरेंट कंपोनेंट्स यूज़ हो रहे हैं एंड प्रोडक्ट बनाने के लिए, तो उनकी रिक्वायरमेंट हम कैसे, Gross Requirement कैसे डिटरमिन करेंगे। आ, इसके अंदर लेट्स से कि प्रोडक्ट स्ट्रक्चर डेवलप हो गया है तो हम डिटरमिन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यही हमारा जो एग्जांपल है ऑसम स्पीकर किट्स की, आ, उसको हमने देखना है कि उसके अंदर जो कुछ भी यूज़ हो रहा है उसकी Gross Requirement क्या आ रही है। आ, इसको ये भी कहते हैं कि एक्सप्लोड करना आ, इस उसको, यानी कि एक एंड प्रोडक्ट है उसको अंदर फिर आपने उसको खोला और सब असेंबलीज आ गए, फिर सब असेंबलीज को खोला तो उसके अंदर आपका कंपोनेंट्स आ जाएंगे, कौन से कंपोनेंट्स एंड सो ऑन। तो वो पूरा आप उसको एक्सप्लोड कर रहे हैं, खोल रहे हैं सारा। फॉर एग्जांपल इसके अंदर आपका जो डायग्राम है वो हमने जो पहले भी जिसको देख चुके हैं कि एक ए में बी के दो यूनिट और सी के तीन यूनिट हैं और सो ऑन। ये पूरा का पूरा वो स्ट्रक्चर है जो कि हमने इसका ऑसम जो हमारा ऑडियो किट है उसका हमने डेवलप किया हुआ है। अब इसके बेसिस के ऊपर अगर हम देखें कि हमारा Gross Requirement लेट से डी की क्या Gross Requirement होगी या जी की क्या Gross Requirement होगी, तो वो हम इससे कैलकुलेट कर सकते हैं। वो किस तरह करेंगे कि आपके पास जो गिवन है उसको हमने एक्सप्लोर किया और वो ये तकरीबन बन गया। फॉर एग्जांपल हमने कहा कि हमें बी जो है वो हर ए में दो यूनिट चाहिए। अब ए का क्या रिक्वायरमेंट है, फिफ्टी एज बनाने हैं लेट्स से एट्थ वीक में, तो हमें बी कितने चाहिए होंगे, हंड्रेड। Gross Requirement हंड्रेड की है। ये बाद में इसके अंदर फिर इन्वेंट्री और दूसरी चीज़ें इनकॉर्पोरेट करेंगे तो हमें एक्चुअल पता चलेगा कि बी को हमें अब कितने बीज चाहिए। इसी तरह सी की तीन रिक्वायरमेंट है पर ए, देर आर फिफ्टी एज बनाने हैं तो सीज कितने चाहिए, हंड्रेड फिफ्टी चाहिए बाय एट्थ वीक और सेवन्थ वीक जब भी एज की Production शुरू होगी। ई जो है वो बेसिकली दो चाहिए बी के लिए और दो चाहिए सी के लिए। ये हमने देखा था कि ये दोनों एक ही लेवल पर, सेकंड लेवल के ऊपर मौजूद थे, तो इसके अंदर हमें कोई चेंज नहीं करनी पड़ी। चेंज कहाँ करनी पड़ी थी, डी के अंदर। डी को हमें पुल नीचे करना पड़ा था, थर्ड लेवल पे लेकर जाना पड़ा था। तो ई हमने दो बीज के लिए चाहिए और दो सीज के लिए चाहिए, जबकि बी हमारे हंड्रेड है और सी हमने हमें चाहिए वन फिफ्टी। तो इनको मल्टीप्लाई करके आप सम कर लें तो हमारे टू हंड्रेड प्लस थ्री हंड्रेड ये आ जाएंगे, तो टोटल हमें फाइव हंड्रेड चाहिए। ई एफ जो है वो दो चाहिए हर सी के लिए। अगेन सी वन फिफ्टी हमने हमें रिक्वायर्ड है, तो ये हमारे पास तीन सौ होने चाहिए। इसी तरह जी जो है वो एक चाहिए हर एफ के लिए। अब एफ जो हमने सी के लिए किए हैं डिटरमिन वो थ्री हंड्रेड हैं, तो एक क्योंकि जी चाहिए हर एफ के लिए तो अगेन थ्री हंड्रेड हमें चाहिए। अब डी की बारी आई तो डी जो है वो दो चाहिए हमें बीज के लिए, और जबकि हमें एफ्स के लिए भी दो चाहिए हर एफ के लिए। ये सेकंड लेवल पर था और ये थर्ड लेवल पर था, इसको पुल करके हम थर्ड लेवल पर ले आए, तो अब एक ही लेवल पर हम इसको सॉल्व कर रहे हैं। तो इसके अंदर two multiply by hundred plus two multiply by three hundred we get eight hundred की फिगर, जो कि हमें चाहिए है फॉर फिफ्टी एज बनाने के लिए, जो कि डिफरेंट लेवल के ऊपर हमने इनको कंसिडर किया है।